लेकिन सुन रहे हैं बाहर खिडकियों से मैं आप सबका स्वागत करता हूँ और मंच पर उपस्थित AICC और्गनाजेशन के जनरल सेकरेटरी वेनू जी जनरल सेकरेटरी सुर्जेवाला जी इसी डिपार्टमेंट के चेर्मेन नितिन राउज जी बिहार के परभारी भक्चरंदास जी बिहार के अध्यक्ष मदन महंजाजी और कॉंगरेस पार्टी के ट्रेजरर पवन बंसल जी हमारे युवा साथी और गुझरात कॉंगरेस के वर्किंग प्रेशिटेट बाई हार्दिक पतेल जी और हमारे आंदोलन में कदम से कदम मिलाकर हर घरी हमारा साथ देने वाले हमारे साथी बढ़गाम से निर्दलिया विधायक साथी जिगनेश मेवानी जी मैं आप सब का आभार विक्त करता हूँ और मैं अपने पत्रकार साथीयों से कुछ चीजों को लेकर मुखातिब हूँ उससे पहले आज ये एक अतिहासिक दिन है आज सहीद आजम भगत सिंग की जैनती है लोग शहीद होते हैं भगत सिंग सहीद आजम है सहीद आजम इसलिए हैं कि आज हम लोग जहां माल्यारपन करने के लिए गए थे सहीद पार्क वो सहीद पार्क एक अतिहासिक पार्क है वो हिस्सा है फिरोसा कोटला फोट का जहां पर चंदर सिखर आजाज जी की अध्यक्षता में हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी की अंग्रेचों के जमाने में करांतिकारी छुपकर मीटिंग किया करते थे नौजवान तरुन भगत सिंग एक परपोजल लेकर के आए कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी का नाम अब हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी होना चाहिए यह इतिहासिक छन वो भूमी और हमारे युवाओं के आइकन सहीद आजम भगत सिंग को हम अपना नमन प्रस्तूत करते हैं आज एक दुखट घटना भी हमारे जिले में हुई है बजरपात के चलते दो बच्चियों का निधन हो गया है मैं इस मंच से उनके परती सोक व्यक्त करता हूँ और उनक तो मुझे लगता है कि बहुत कुछ कहने की जरूरत नहीं है आजकल सूचना करांटी के इस दौर में हमसे ज़्यादा मालूम हमारे पत्रकार साथियों को होता है तो बहतर ये होगा कि आप सवाल पूछें मैं आपका जवाब दूँ लेकिन आप सवाल कहां से पूछेंगे और आपके मन में कौन से सवाल चल रहे हैं इसका थोरा सा अंदेशा है मुझे थोरा अंदाजा भी है सबसे पहले मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ कि आपने पत्रकारिता की उस मिसाल को जिन्दा रखा है कि कम से कम विपक्च से तो सवाल करते हैं ना ताकि इस देश को याद रहे कि पत्रकारों का काम है सवाल पुछना, तो मैं आपके हर सवाल का जवाब दूँगा, जितना सवाल आप पुछना चाहते हैं, पुछिएगा, बारी बारी से पुछिएगा, सारे सवालों का जवाब दूँगा, बस एक सवाल का जवाब जो उनकी तरफ मुखातिब होंगा माईक उनको समर्पित करूंगा मैं कॉंग्रेस पार्टी इसलिए जोईन कर रहा हूं कि मुझे यह महसूस होता है कि इस देश में कुछ लोग वो सिर्फ लोग नहीं है वो एक सोच है वो इस देश की सत्ता पे ना सिर्फ काबिज हुए हैं इस देश की चिंतन परंपड़ा संस्कृति इसका मूल इसका इतिहास इसका बरतमान और इसका भविस्थ खराब करने की कोशिश कर रहे हैं वो जो सोच है उस सोच के बारे में आप अपने आप समझ जाएंगे क्योंकि कहीं मैंने पढ़ा था कि आप अपने दुश्मन का चुन चुनाओ कीजिए दोस्त अपने आप बन जाएंगे तो हमने ये चुनाओ किया है हम इस देश की सबसे पुरानी पार्टी सबसे लोकतांत्रिक पार्टी मैं जोड़ दे करके बोल रहा हूं लोकतांत्रिक पार्टी ताकि आप लोग पडिवार बात पे सवाल जरूर कि अगर कॉंग्रेस नहीं बचा तो देश नहीं बचेगा और ये बात मैं आपको असपस्ट कर देता हूं देश में प्रधान मंतरी अब भी हैं देश में प्रधान मंतरी इससे पहले भी थे देश में आगे भी प्रधान मंतरी होते रहेंगे लेकिन आज जब हम लोग स्री प्रिधान की कौपी दी और हमने उनको भगत सिंग, गांधी और अंबेटकर की तस्वीर प्रस्टूत किया क्योंकि हमारा ये मानना है कि आज इस देश को भगत सिंग की बीरता की जरूरत है बगत सिंके साहस की जरूरत है आज इस देश को अमबेटकर की समानता की जरूरत है और आज इस देश को गांधी की एकता की जरूरत है गांधी जब कहते हैं रघुपति रागव राजा राम पतीत पावन सीता राम ईश्वर अल्ला तेरो नाम सब को संदमति दे भगवान ये गांधी की एकता है जब अमबेटकर कहते हैं कि किसी भी समाज का मुल्यांकन वहां महिलाओं की क्या इस्थिती है इस बात से होगा तब वो समानता की वकालत कर रहे होते हैं मैं नहीं मानता हूँ कि डक्टर बाबा साथ भीमरा अमबेटकर किसी एक समुदाय के नेता थे कॉंग्रेस पार्टी ने संबिधान सभा ने डक्टर बाबा साथ भीमरा अमबेटकर को संबिधान बनाने की जिम्मेवारी दी और उस संबिधान के प्रियंबन में यह लिखा है हम भारत के लोग भारत को एक प्रभुत संपन समाजबादी धर्म निटपेश लोकतांत्रि गनराज्य बनाने के लिए इसमें सहमानता न्याय के मूल नहित है और जब भगत सिंग कहते हैं कि आप व्यक्ति को कुचल सकते हैं विचारों को नहीं आप बम और पिस्टॉल से कभी इनकलाब नहीं ला सकते हैं उस साहस की जरूरत है हमको मुझे नहीं लगता है मेरे बहुत सारे राजनितिक दोस्तों को ये लगता है मुझे लगता है कि यह देश 47 से पहले वाली स्थिती में चली गई है लेकिन जिनको लगना है उनके पॉलिटिकल इमेजनेशन में आज भी हर कोई अपना अपना सोरूम बचाने के चक्कर में है रे भाई मौल में आग लग गया है दुकान बचाओगे बस्ती में जब आग लग जाती है ना बेडरूम की चिंता नहीं करनी चाहिए आज हम इस मुहाने पे खरे हैं कि इस देश के भीतर भारतिय होने की जो पहचान है जिसमें बुद्ध नहीं थे जिसमें कवीर नहीं थे जिसमें नानक नहीं थे जिसमें हर बार हर दौर में सत्ता से सवाल पूछने का साहस होता है उस भारतिया चिंतन परंपरा को बचाने की जरूरत है इसलिए हम कॉंग्रेस पार्टी में सामिल हुए है कि कॉंग्रेस पार्टी वो पार्टी है जो गांधी की विरासत को लेकर के आगे चलेगा कॉंग्रेस पार्टी वो पार्टी है जो सरोजनी नाइडू के विचारों को लेकर के चलेगा कॉंग्रेस पार्टी वो पार्टी है जो हम बेड़कर नहरू, अस्वाक उल्लाख खान सहीद आजम भगत सिंग और मौलाना अबुल कलाम के आजाद के रास्नों पे चलेगा हम जब भी समानता और बराबरी की बात करते है यह कुछ व्यक्तियों तक सीमित नहीं है यह भारतिय होने का इतिहास है और इस भारतिय होने के इतिहास को अपने आप में यदि कोई समेटे हुए है तो यह देश की सबसे पुरानी पार्टी है और जो लोग कह रहे हैं विपक्ष कमजोर हो गया है यह सिर्फ विपक्ष के लिए चिंता की बात नहीं है यह मैं नहीं कह रहा हूँ कोई सास्त्र, कोई किताब उठा करके देख लीजिए जब विपक्ष कमजोर हो जाता है सत्ता ताना साही रुख अख्तियार कर लेती है इसलिए देश की सबसे बरी विपक्षी पार्टी मैं कोई गुना गनित नहीं कर रहा हूँ लेकिन मुझे यह बात सीधे तोर पे समझ में आ रही है कि देश के लोक सभा में 545 सीट है 200 लगभग सीट ऐसे हैं जहां भाजपा के सामने कॉंग्रेस के अलावे कोई विकल्प नहीं है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि मेरी जिम्मेवारी सिर्फ एक पार्टी के लिए है लेकिन जो पार्टी सबसे बरी पार्टी है सबसे बरी विपक्षी पार्टी है उस पार्टी को अगर नहीं बचाया गया अगर बरे जहाज को नहीं बचाया गया छोटी छोटी कस्तियां भी नहीं बचेगी इसलिए और मैं जब यहां बैठा हुआ हूँ मेरे इतिहास को मेरे बरतमान को लोग देख रहे हैं बहुत सारे सवाल हैं वो आएंगे उनका जबाब मैं दूँगा लेकिन यह जो एतिहासिक जिम्मेवारी है उस जिम्मेवारी से मैं अपना मुह नहीं मोर सकता हूँ मैं जहां पैदा हुआ जिस पार्टी में पला बढ़ा उसके परती मैं आभार विक्त करता हूँ उसने मुझे सिखाया पढ़ाया लगने का जजबा दिया है लेकिन उस पार्टी के साथ साथ मैं उन लाखों करोरों लोगों को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ जो किसी पार्टी से जुड़े हुए नहीं थे अपने इसकूल के वाटसेब ग्रूप में जब हम लोगों के उपर अनावस्तेक आरोब मढ़े जाते हैं तो अपने दोस्तों से लड रहे थे अपने घरों में डिनर टेबल पे लड रहे थे लोगों की दोस्तिया तूट गई हम लोगों के आंदोलन के समर्थन में और मैं मजाट नहीं कर रहा हूँ लोगों के डिवोर्स तक हो गए ये जो देश में एक बैचारिक संघर्ष छिरा है उस बैचारिक संघर्ष को कॉंग्रेस पार्टी ही नित्रित दे सकती है यह हमारा भरोसा है और मैं यह उम्मीद करता हूँ कि हमारे देश के जो लाखों करोडों नौजबान आपके माध्यम से सुन रहे हैं उनसे भी मैं आगरह कहता हूँ दिवाल पर बैच कर टुकुर टुकुर मूह ताकने का वक्त नहीं है यह अर्जिंसी का टाइम है और इस अर्जिंसी के टाइम पे दिवाल पे बैच करके दाया जाएं की बाया जाएं यह मत सोचिए जब आप जंग में होते हैं तो आपके पास जो एविलेबल चीजे होती हैं आप उससे मुकाबला करने की कोशिस करते हैं कॉंग्रेस पार्टी एक बड़ी जहाज है अगर कॉंग्रेस पार्टी बचेगी तो हमारा मानना है इस देश के लाखों करोरों नौजवानों की अकांचाएं बचेगी गांधी की मिमानसा बचेगी भगत सिंग के सपनों का भारत बचेगा और डॉक्टर बाबा साब भिमरा अंबेदगर की समानता का भारत का निर्मान संभब हो पाएगा इसी आशा और उमीद के साथ मैं इस पार्टी से जुरा हूँ और मुझे पूरा भरोसा है कि कॉंग्रेस पार्टी जो अपने आपको एक लोगतांत्रिक पाइटी कहती है आजादी के साथ अपनी पूरी मुखरता के साथ सत्ता से सवाल पूछना और लोगों के हक के लिए लरना भिरना संघर्स करने में हमारे साथी रहेंगे हमारे सहयोगी रहेंगे और ये परिवार संघ परिवार नहीं वो क्या परिवार जो परिवार छोड़कर परिवार बनाना परे वो परिवार जो आपको परिवार छोड़ने के लिए नहीं कहता है कहता है कि अपने परिवार में रहें अरे महात्मा गांधी कस्तुर्वा गांधी को लेकर के अंग्रेजों से लड़ गए बताईए इनको अपना घर छोड़ना पड़ा कोई जरूरी है क्या घर परिवार के साथ रहना है डॉक्टर बावसा भीमरा अमबेदकर भी अपने परिवार के साथ रहते थे आप जितने बरे लोग हैं उनका इतियास उठा करके देख लीजिए सब लोग अपने परिवार के साथ रहते थे वो परिवार छोड़ करके बनने वाला परिवार नहीं नयाय बराबरी और संघर्ष के लिए इस परिवार में मैं सामिल हुआ हूँ सभी सदक्षियों के परती देश के अंदर फैले हुए लाखों करोरों कारिकरताओं को अपना आभार वेक्ट करता हूँ बहुत बहुत शुक्रिया बहुत भँधनेवाद